हेलो दोस्तों, आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ ayouthveda ultra hydrating face emulsion cream का। जी हाँ दोस्तों, आज हम जानेंगे पूरी डिटेल में ayouthveda ultra hydrating face emulsion cream के बारे में और आज मैं बताऊंगा आपको इस क्रीम के बारे में। ये देखने में ऐसा दिखता है और यह एक नेचुरली मॉइस्चराइज़र है। बहुत सारे लोग मॉइस्चराइज़र यूज करते हैं, तो ये नेचुरली मॉइस्चराइज़र है। नेचुरली इसलिए है कि इसमें कोई भी केमिकल नहीं डाला गया है। तो आज हम जानेंगे इस वीडियो में पूरे डिटेल में कि इस जो क्रीम है उसका यूज कौन-कौन सी बीमारी में यूज किया जाता है, कितनी मात्रा में लगाना चाहिए और इसको लगाने से साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं, कितने रुपए का आता है, कौन सी कंपनी द्वारा बनाया जाता है, किन लोगों को नहीं लगाना चाहिए, पूरी जानकारी दूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। देखिए, यह एक मॉइस्चराइज़र है, तो इसको हम जान लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट डाले गए हैं। तो इसमें एलोवेरा डाला गया है, कोकोनट ऑयल का जो वाटर होता है वो डाला गया है, कोकोनट का जो वाटर होता है वो डाला गया है। उसके अलावा माइक्रो न्यूट्रिएंट डाले गए हैं जो कि नेचुरली माइक्रो न्यूट्रिएंट डाले गए हैं, जैसे ग्रीन टी, और भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट डाले गए हैं जो कि नेचुरली हैं। बहुत सारे मॉइस्चराइज़र ऐसे होते हैं जिसमें केमिकल डाला जाता है, जिसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम भी हो सकती है, और इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, नेचुरली है। और इसमें खुशबू जो डाली गई है वो भी नेचुरली डाली गई है। बहुत सारे मॉइस्चराइज़र में क्या होता है कि खुशबू डाल देते हैं केमिकल डाल के, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों को इरिटेशन होने लगता है, खुजली होने लगती है। इसमें वैसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, यह एक मॉइस्चराइज़र है, तो इसका जो यूज है, जिन लोगों की जो त्वचा होती है, स्किन होती है, ड्राई ड्राई होती है, बहुत सूखी सूखी रहती है, उखड़ी उखड़ी रहती है, तो उसमें इसका यूज किया जाता है। और यह नेचुरली है तो सेफ़ है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसको आप अपने लिप पे भी लगा सकते हो, छोटे बच्चे को भी लगा सकते हो, प्रेग्नेंट लेडी को भी लगा सकते हो, मतलब आप किसको भी लगा सकते हो, लेकिन ध्यान रहे कि अंदर ना जाए, आपको ऊपर ही लगाना है। तो यह डेली मॉइस्चराइज़र है जो कि बहुत ही बेहतरीन है। और दूसरी बात, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। देखो, अगर लगाने की बात किया जाए तो इसको आप सुबह शाम करके लगा सकते हो, और लेकिन क्या है, अगर आप एक बार इसको लगा दोगे तो 24 घंटा इसका लॉन्ग लास्टिंग रहता है, 24 घंटा आपको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर पड़ भी रही है तो आप इसको सुबह शाम भी लगा सकते हो। मैं आपको इसका पैकेजिंग खोल के दिखा देता हूँ। इसका कलर देखो कैसा दिखता है। और इसका क्या है, आप थोड़ा सा ही लगाओगे पूरे एरिया कवर कर लेगा, क्योंकि ये बहुत ही पतला है, तो आप इसको पूरा कर लोगे। और ये बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू है, नेचुरली बहुत ही अच्छा है। तो आप अगर इसको जब लगाओगे तो आप सुबह लगा सकते हो, शाम लगा सकते हो। और दूसरी बात, जब लगाना है लगा के आप पूरे चेहरे में लगा सकते हो, पूरे बॉडी पूरे बॉडी में लगा सकते हो, आप अपने पूरे बॉडी में कहीं भी लगा सकते हो, सेफ़ है। यहाँ तक कि लिप पे भी लगा सकते हो, कोई भी इरिटेशन नहीं है, बट अंदर नहीं जाना चाहिए।
दोस्तों ये बहुत ही अच्छा है क्योंकि इसका लॉन्ग लास्टिंग है। अगर मान लो आप अपने चेहरे पे लगाए, उसके बाद चेहरा धुल लिए, फिर भी इसका इफेक्ट कम नहीं होता है। मैं इसको बहुत दिन से यूज कर भी रहा हूँ क्योंकि इसका आयुर्वेदिक भी है, नेचुरली है, इसकी वजह से मैं इसका यूज करता हूँ जैसे मॉइस्चराइज़र में, क्योंकि जो विंटर सीजन होता है उसमें स्किन बहुत रुखड़ी उखड़ी सी रहती है। मुझे dry skin का प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी उखड़ी स्किन रहती है नहाने के बाद, तो मैं इसको यूज करता हूँ। दोस्तों इसको अमिल नामक कंपनी द्वारा बनाया जाता है, aimil, जो कि बहुत ही अच्छी कंपनी है, आयुर्वेदिक प्रोडक्ट ही बनाती है। दोस्तों अगर बात करें इसके प्राइस के बारे में तो 60 ग्राम का रहेगा और आपको 60 ग्राम का है और इसका जो प्राइस है 350 है, साढ़े तीन सौ रुपये में 60 ग्राम का मिलेगा, जो कि बहुत ही अच्छा है। अगर आप चाहें तो इसको भी ले सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे हैं जो ले सकते हैं, बट यह नेचुरली है, इसकी वजह से ये उनसे बेहतर है। दोस्तों ये पूरी जानकारी थी ayouthveda के बारे में। I hope मैं आपको समझा पाया हूँ। आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में।